हे दोस्तों, गुड आफ्टरनून। और 23 अक्टूबर का दिन है आज और लगभग मेरे ख्याल से साढ़े तीन बज चुके हैं, मार्केट क्लोज हो चुकी है। तो टाइम है आज के दिन भर की बातें करने का। तो आज लेकर के आया हूं दोस्तों आपके लिए मैं फ्लिपकार्ट और आदित्य बिरला फैशन की एक डील। बात करेंगे आज इस डील के बारे में, जानेंगे क्यों फ्लिपकार्ट इतना इंटरेस्टेड है आदित्य बिरला फैशन में हिस्सेदारी खरीदने में और क्या हिस्सेदारी खरीदी, क्यों खरीदी, क्या परसेंटेज है, क्या टर्म्स एंड कंडीशंस है और इसका इंपैक्ट क्या हो सकता है, उसके बारे में आज हम लोग बात करने वाले हैं। ठीक है दोस्तों, लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगता है तो मेरे चैनल को Subscribe जरूर कीजिएगा दोस्तों, बेल आइकन को जरूर क्लिक कीजिएगा ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे और आपको वीडियोस है जो उनका अलर्ट जो है वो आ सके। और दूसरी चीज दोस्तों, अगर इंस्टा, आप हमारे इंस्टाग्राम को फॉलो कर सकते हो, आप हमारे Facebook पेज को फॉलो कर सकते हो, उसके लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में देकर के रखी हुई है। साथ ही साथ अगर आप, आप हमारे Telegram चैनल से जुड़ना चाहते हो तो उसकी लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन में दे करके रखी हुई है। अब बात करते हैं दोस्तों आदित्य बिरला फैशन के बारे में और साथ ही साथ फ्लिपकार्ट के बारे में। पहले देखते हैं दोस्तों ये डील है क्या एक्चुअली, इसमें क्या होने वाला है और ये डील में इतना फ्लिपकार्ट इंटरेस्टेड क्यों है। देखिए चीज कुछ इस तरह सी है दोस्तों, जब कुछ, वो कहते हैं ना, मिठाई जब बटने लगती है तो खाने वाले उसकी खुशबू को सूंघते हुए काफी दूर से भी चले आते हैं। वैसी कुछ चीज जो है अभी आ, इंडिया में हो रही है। अगर आपको आदित्य बिरला, इनके जो चेयरमैन है मिस्टर कुमार मंगलम बिरला, इनका स्टेटमेंट आया था आज, जिसमें इन्होंने कहा था कि आने वाले टाइम में इंडिया जो है ये फैशन हब बन सकता है और इसी के चलते फैशन के साथ में रिटेल इंडस्ट्री में काफी सारी बड़ी हलचल हमें पहले भी देखने को मिली थी, जब अमेजॉन ऑनलाइन ऑफलाइन में जोर लगा रहा था। उसी समय में रिलायंस भी अपने हाथ पैर मारने लगा और बहुत बड़ी डील कर करके अपने बहुत बड़ा सेटअप उसने जो खड़ा कर दिया ऑनलाइन ऑफलाइन के लिए। अभी वो फिलहाल फैशन ग्रुप के पीछे पड़ा हुआ है उसको बाय करने के लिए। और उसके बाद में जो है आप देख रहे हो कि अभी फ्लिपकार्ट ने भी जो एक ऑनलाइन सेल करता है उनको बैकअप है हमारे सबसे बड़े रिटेलर का, वॉलमार्ट का। दुनिया का सबसे बड़ा रिटेलर आज वॉलमार्ट है, उसका बैकअप है फ्लिपकार्ट को, क्योंकि फ्लिपकार्ट अभी उसका सब्सिडरी बोल सकते हो आप। अब इनको भी ऑफलाइन में, यानी इंडिया में ऑफलाइन करना है, क्योंकि आपको पता होगा वॉलमार्ट का डायरेक्टली यहाँ पे आना उसने रिफ्यूज कर दिया है। और अब इसके थ्रू यानी फ्लिपकार्ट के थ्रू जितना भी आ, इंडिया में ये अपना रिटेल बिजनेस चला सकता है, ये फ्लिपकार्ट के थ्रू ही चलाना चाहता है। और अभी आपको पता तो है सब लोग को रिलायंस ने खा लिया, बचे हुए को अभी अमेजॉन खा रहा है, तो अभी बचा सिर्फ आदित्य बिरला।
तो यहाँ पे इनके साथ कहीं ना कहीं पार्टनरशिप करके इनमें स्टेक बाय करके अपने आप को थोड़ा बड़ा करने का, बिजनेस को एक्सपांड करने का प्लान यहाँ पे फ्लिपकार्ट कर रहा है। अब एक्चुअली क्या डील है उसके बारे में बात करते हैं, जानते हैं थोड़े डिटेल में। मैं लेकर के आया हूँ कुछ ऐसे पॉइंट्स जो आपको पूरी डील जो है वो क्लियर करा देंगे, तो ध्यान देकर सुनिएगा, पूरा वीडियो देखिएगा, मिस मत कीजिएगा, क्योंकि अगर कुछ भी मिस कर जाते हो तो फिर बाद में हालत हो जाती है अपना जैसे भी फैशन ग्रुप का चल रहा है, फ्यूचर ग्रुप का माफ कीजिएगा, खरीद कर बहुत बड़े बड़े लेवल पे बैठ चुके हैं मेरे भाई लोग, और अभी शेयर्स गिर रहे हैं, काफी दिन से फ्यूचर ग्रुप के शेयर गिर रहे हैं, काफी कुछ प्रॉब्लम उसमें निकल के आ रहा है, उसके बारे में भी अगले वीडियो में, आने वाली वीडियो में बात करूंगा, उसके लिए भी एक गुड न्यूज है तो उसके बारे में भी बात करूंगा। बट अभी फिलहाल इस पे फोकस करते हैं, पॉइंट्स देखते हैं क्या क्या है। ठीक है, पहला तो न्यूज है कि आदित्य बिरला फैशन में जो है, यानी ABFRL, Aditya Birla fashion retail limited, इसका एब्रीविएशन है, इसमें लगभग 150 करोड़ की हिस्सेदारी खरीद रहा है फ्लिपकार्ट। इन्होंने अभी ये एक्सचेंजेस को इन्फॉर्म कर दिया है। दूसरा पॉइंट है दोस्तों, देखिए ये जो पैसा रेज किया जा रहा है ना, ये प्रेफरेंशियल शेयर बेसिस के हिसाब से रेज करेगी, और फ्लिपकार्ट इसमें जो परसेंटेज खरीद रही है वो है लगभग 7.8%, काफी बड़ी हिस्सेदारी है डेढ़ हजार करोड़ की। अब प्राइस, किस प्राइस पे ये खरीदेगी, तो ये दो सौ पांच रुपए पर शेयर के प्राइस के प्राइस के हिसाब से खरीदेगी, जो मार्केट प्राइस से 33% बढ़कर ऑफर की जा रही है, क्योंकि क्लोजिंग प्राइस अगर आप थर्सडे का देखोगे तो लगभग 153.40 था, तो मार्केट प्राइस से ज्यादा पैसे देकर के फ्लिपकार्ट इसको खरीद रहा है। तो सोचने के लिए एक बात बनती है, क्योंकि आने वाला टाइम भी बेटर होगा और कुछ ना कुछ करके फ्लिपकार्ट को कहीं ना कहीं ऑफलाइन बिजनेस भी बढ़ाना है, इसे क्लियर दिखाई देता है, क्योंकि जनरली कोई भी डील होती है बड़े शेयर्स की तो करंट प्राइस से कम प्राइस में जो है वो शेयर्स को बाय किया जाता है। ये पॉइंट ध्यान देने लायक था। ठीक है, अब ये जो डील हो रही है ये आज तक की, मतलब अभी जितने भी सारे डील्स हुए 2020 में, उसमें 2 नंबर की सबसे बड़ी डील कही जा रही है, क्योंकि सबसे पहली बड़ी डील जो है वो रिलायंस की हुई है। रिलायंस का जो रिटेल आर्म है, रिलायंस रिटेल वेंचर लिमिटेड ने फ्यूचर ग्रुप का एक यूनिट जो है, यूनिट का है क्या पूरी कंपनी का है, उसे बाय कर लिया है लगभग 24,700 करोड़ में। तो ये सबसे बड़ी डील है। उसके कंपैरिजन में डेढ़ हजार करोड़ की डील 2 नंबर पे आ जाती है, तो कोई बड़ी बात नहीं हुई है। बट फिर भी अब सोचने लायक बात है कि अभी एवरी ऑनलाइन कंपनी, जो भी ऑनलाइन कंपनी थी बड़ी थी, वो अभी सारी की सारी ऑफलाइन जाने की कोशिश कर रही है, क्योंकि ऑनलाइन जब बात चल रही थी तो फ्लिपकार्ट ने ऑलरेडी मंत्रा को खरीद लिया था और भी काफी सारी कंपनी ने ऑनलाइन कंपनीज भी खरीदी थी। और उसी तरह अभी ऑफलाइन यानी रिटेल का ट्रेंड जो चल रहा है उसके चलते एवरी कंपनी चाहते है कि अपना ऑनलाइन से अभी ऑफलाइन भी उतर के अपना जो है बिजनेस एक्सपांड कर लिया जाए। अब प्रमोटर की बात करेंगे तो इसमें आदित्य बिरला फैशन की जो प्रमोटर्स की होल्डिंग होगी वो 55.13% की होगी। और इसमें एक बड़ी बात है दोस्तों, इसमें जो है एक क्लॉज भी डाला गया है, वो क्लॉज के बारे में भी बात करेंगे। अभी जो फ्यूचर ग्रुप का और अमेजॉन का झगड़ा चल रहा है जिस पॉइंट पे, वही पॉइंट यहाँ पर एक हाईलाइट करके लिखा गया है। कुछ भी इन फ्यूचर कुछ भी अगर बेचा या खरीदा जाए तो पहला राइट ऑफ रिफ्यूजल का जो होगा वो फ्लिपकार्ट का होगा। और ये टाइम पीरियड है एक से पांच साल तक का, ठीक है। यानी एक से पांच साल तक अगर आदित्य बिरला फैशन ग्रुप जो है वो अगर कुछ बेचना चाहता है तो वो पहले बेचेगा फ्लिपकार्ट को, और अगर फ्लिपकार्ट उसको रिफ्यूज कर देती है तभी वो जाकर के दूसरे जो इन्वेस्टर्स है उनको वो चीज जो है वो बेच सकता है, ठीक है। तो ये था एक बहुत बड़ा मुद्दा। अभी ऑनलाइन का वॉर के साथ साथ में अभी रिटेल वॉर जो है वो शुरू हो चुका है और हर कोई उसमें कूदना चाहता है। जैसे वर्ल्ड वॉर टू है, शुरुआत दो देशों ने की थी, बाद में पूरी की पूरी दुनिया उसमें कूद पड़ी थी। कुछ इसी तरह से यहाँ पे भी होने वाला है। वॉर है रिटेल का, और वॉर जो वॉर स्टार्ट करने वाली दो कंट्रीज थी वो थी एक रिलायंस और दूसरी है अमेजॉन। अब देखेंगे कौन-कौन कूदेगा इस रिटेल के वॉर में। तो ये था मेरा वीडियो दोस्तों, अच्छा लगा है तो लाइक कीजिएगा, Subscribe कीजिएगा, Telegram चैनल से जुड़िएगा और वेट कीजिएगा नेक्स्ट वीडियो का। मिलते हैं दोस्तों, थैंक यू वेरी मच।